वल्कम तो मैठ एक्सेस तो आज का जो वीडियो है आप सभी आई से सी क्लास 10 के स्टुएंट्स के लिए बहुत सदा इंपोर्टेंट है इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि आपकी होने वाले बोर एक्जाम 2024 के लिए फिजिक्स चेप्टर के मोस्ट इंपोर्टेंट या फिके लोग मोस्ट स्कोरिंग चेप्टर कौन-कौन से है अगर आपने हमारा पिछला वीडियो नहीं देखा है जो मैंने फिजिक्स पर बना रखा है इसमें आपको पूरा का पूरा पेपर पैटन समझाया गया है कितने marks की question पूछे जाएंगे, किस section में कितने question आने वाले है किस chapter से कितने number question आने वाले है किस से long answer आएगा, किस से short answer हो आएगा सब कुछ बताएगा है, उसको अगर आप नहीं देखा है तो उसका link वीडियो का description में है आप जा करके देख सकते हैं तो इस वीडियो में आज आपको बता रहा हूँ कि physics में आपके लिए top scoring chapter कौन से होंगे जो up to 60 marks आपको दिला सकते हैं अगर आप इन chapters को सिफ और सिफ पढ़ जाते हो इनको अच्छे से आप कबर कर लेते हैं तो हमारे जो पहला chapter है force दूसरा है reflection of light at plane surface आप चाहओ तो अपने book पर टिक कर सकते हो दूसरा chapter है reflection of light at plane surface chapter 3 हमारा है reflection of light through lenses reflection of light through lenses then fourth chapter है आपका sound then calorimetry, fifth chapter and sixth chapter है radio activity जो छे chapters अप अप अच्छे से कबर कर लेते हो तो आप अपने physics के होने वाले board exams में more than 50 marks maximum 60 marks तक आप easily score कर पाऊगे 80 number के written exam all the question paper में तो मेरा तो आप सब्सक्राइब से रहागा है कि आप इन chapters पर ज़्यादा focus करो लेकिन बाकी जो chapters हमारे हैं उनको छोड़ना हमें नहीं है तो अगर ये video आप सब्सक्राइब कर लो वीडियो को like कर दो जो भी chapters आज आपको बतायागे हैं यह आपके 2 या 3 साल के simple paper के according मैंने बताया है कि यह most important chapters हैं हर बार इनसे 20 से 30 number या फिर sorry हर बार इनसे 40 से 50 number एक question और maximum 60 number एक question पूछे ही पूछे आते हैं 50 number तो आप मानलो fix है ठीक है तो अगरे वीडियो अच्छा लगा और other chapters के आपको ऐसे वीडियो चाहिने हैं तो आप हमें comment करके बता सकते हैं thank you